हलो फ्रेंड्स वेलकम टू CPCT Scorer इस वीडियो में हम डिकस्स करने वाले हैं मत्वर्देश आई ट्रेनिंग ऑफिसर के संदर में तो फ्रेंड्स यह common question paper है मतलब कि यह सभी trade के लिए common रहने वाला है तो friends वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर लिए ताकि आने वाली हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मेज सके तो चलिए सुरू करते हैं तो देखें जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह common question paper का part number two है और part number first पहले ही upload कर दिया गया है तो friends देखते हैं first question क्या है which was the capital of मदप्रदेश before 1st of November 1956 1 November 1956 के पूर मदप्रदेश की राजधानी क्या थी तो मदप्रदेश की राजधानी पहले कौन थी तो नागपूर 1 November 1956 के पहले मदप्रदेश की राजधानी हुआ करती थी Okay friends, next question number two है इन में से कौन सा सहर अपनी मुमबत्ती के लिए प्रशिद्ध है तो कौन सा सहर मुमबत्ती के लिए प्रशिद्ध है नैनी ताल मुमबत्ती के लिए प्रशिद्ध है Next question है जनसंख्या के दिश्ध से भारत का सबसे छोटा राजध कौन सा है तो जनसंख्या के दिश्ध से भारत का सबसे छोटा राजध कौन सा है सिक किम जनसंख्या के दिश्ध से सबसे छोटा राश्ट है Next question है यातरों की संख्या के संदर्पे में भारत का सबसे बेस्ततम railway station को है हावडा कोलकाता हावडा का railway station कोलकाता जो कि कोलकाता में है भारत ने अपना पहला cricket 200 कप किस बर्स में जीता था तो कब जीता था 1983 में Next question है, FM का full form क्या होगा? तो FM का full form क्या होगा? Frequency Modulation Next question है, निलुखीत में से किस सहर का नाम परमार समराड राजा भोज की नाम पर रखा गया है? तो किसका रखा गया है? भोपाल का नाम Next question है, नवदीप में भागी रथी तथा जन लांगी नदी का संगम है जहां गंगा की एक सहायक नदी निर्मित होती है, यह सहायक नदी है तो सहायक नदी काउन सी है वो? वो हुगली Okay friends Next question है, किस सहर को दक्षिन भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? कोयमबतूर को दक्षिन भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है नेस्ट कोश्चन है किन्हे भारती अंतरिक्ष कारकरम का जनक कहा जाता है तो भारती अंतरिक्ष कारकरम का जनक कौन है बिक्रम सहरा भाई निल्खित में से कौन सी समय की इकाई नहीं है तो इसमें समय की काई काई नहीं है प्रकास वर्स समय की काई नहीं है बलकि क्या है दूरी की इकाई है निल्खित में से किस नदी पर गोवा इस्थित है तो गोवा किस नदी पर इस्थित है मांडवी नदी पर गोवा इस्थित है next question है निलुखित में से किस पक्षी की कौन सी प्रजाती बिलुप्त होने की कगार पर है जिसके लिए उसे मद्ध प्रदेश में संदक्षणा धीन किया गया है तो खर्म और पक्षी को संदक्षण दिया जा रहा है next question है मद्ध प्रदेश का सबसे बड़ा आरक्षीत राज्य कौन सा है मद्ध प्रदेश का सबसे बड़ा आरक्षीत राज्य मद्ध प्रदेश में किस चीश के लिए है तांबित थाहीरे के लिए ये रिजर्व है नेस्स कोशन है भारत के प्रतम उपग्रह को क्या कहा गया है तो भारत के प्रतम उपग्रह को आरेभट के नाम से जाना जाता है अगला कोशन ये है कि ग्वालियर मध्वरदेश के फूल वाग में किसका इसमारक है तो ग्वालियर मध्वरदेश में फूल वाग में किसका इसमारक बना हुआ है जहां से की रानी लक्षमी भाई का नेस्स कोशन है ब्यापसाई ग्रूप से सोडियम का बाइकार्बोनेट को किस नाम से जाना जाता है तो किस नाम से जानते हैं बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जाना जाता है Question number 18. कोडार्क में प्रसीद सूरी मंदिर किस ने बनवाया था? तो किस ने बनवाया था? नरसीघंः देव ने बनवाया था. Next question है. भारती लोक निर्थ्य चेरो किस नाम से भी जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? मिजोरम का बाँस निर्थ्य. मत परदेश में कौन सा इस्थान निर्त के महुत्साव के लिए जाना जाता है तो कौन जाना जाता है खजुरा हो हिंदी कविता की रचनातमक संदचना के छेतर में दिया जाने वाला उत्रकिस्ट सम्मान कौन सा है मैथली सरण गुप्त पूरुसकार सार नाथ में भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सार नाथ में भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था पार्सियों के पवित्र गरंथ का नाम क्या है तो कौन सा है चंडी गड़ एक ऐसा राज है तो दो सहरों की राजधानी है तो नेस्ट वीडियो लिकर आएंगे पार्ट नमर थ्री जिसमें हम आपको इंपोर्टेंट जीके के बारे में बताएंगे झाले बारे में बारे में आएंगे